हेलो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ yono SBI का username और password forget kaise करें। तो सबसे पहले आपको yono SBI app open कर लेना है। yono SBI app open करने के बाद में आपको थोड़ा देर वेट करना है। वेट करने के बाद में आपको दो ऑप्शन दिखाएगा। उसके पहले वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, फिर आप अपना सिम सेलेक्ट करना है। सिम वन और सिम टू में आप जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपका जो होगा उसको सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा सिम वन है, सिम वन पे सेलेक्ट करने के बाद में आप नेक्स्ट कर दीजिएगा। नेक्स्ट करने के बाद में आपका रिडायरेक्ट मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन होगा। थोड़ा देर वेट कीजिएगा। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यही username और इंटर password हमें नहीं मालूम है, इसको फॉरगेट करने के लिए हमें क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद में सर्च बार में टाइप करना है internet S B I banking, internet S B I banking. उसके बाद में पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में continue to login, continue to login वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नीचे इस तरह स्क्रॉल करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं forget username और लॉगिन password, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आपको फॉरगेट माई लॉगिन password पे क्लिक करना है। आपको फॉरगेट username पे क्लिक करना है, क्योंकि पहले username हमको याद नहीं है, इस तरह फॉरगेट करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में पहले पे सी I F number, अपना C I F number bank passbook में होगा और लिख टाइप करना है। उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करना है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद में कैप्चा क्लिक करने के बाद में सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं अपना पूरा फिल कर दिया हूँ डिटेल्स। उसके बाद में सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद में एक ओटीपी आएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें ओटीपी प्राप्त हो गया है और वो ओटीपी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ओटीपी आएगा, वहाँ यहाँ पे आपको फिल कर देना है।
फिल करने के बाद में आपको सिंपली कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। username हमें मिल गया है। सेट करने के लिए आपको पहले वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है, फॉरगेट माय लॉगिन password पे ही क्लिक रहने देना है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको एक नया इंटरफेस आएगा, इसमें आप अपना डिटेल्स भर सकते हैं। username और account number, country, mobile number, date of birth, enter captcha आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपना डिटेल्स फिल कर दिया है। उसके बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में एक हमें स्ट्रॉन्ग ओटीपी प्राप्त होगा जो आठ अंकों का होगा। देखिए हमारे पास ओटीपी प्राप्त हो गया है जो मैं यहाँ पे फिल कर दूँगा। मैं फिल कर दे रहा हूँ। उसके बाद में कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप तीन तरीका से अपना forget password कर सकते हैं, यूजिंग एटीएम कार्ड और प्रोफाइल password के द्वारा और बैंक ब्रांच द्वारा एक्टिवेशन कर सकते हैं। तो मैं, मेरे पास यहाँ पर एटीएम कार्ड है। एटीएम कार्ड का डिटेल्स फिल करने के बाद में सबमिट पे क्लिक करना है। मैं पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास दो एटीएम उपलब्ध हैं। तो मैं पहले वाले अपना जो एटीएम कार्ड है उस पर कन्फर्म करना है। आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने नया password सेट कर दिया है। सबमिट वाला लॉगिन। हेलो दोस्तों, ये video आपके लिए थोड़ा सा भी यूजफुल रहा हो तो video को like कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ओके, जब तक के लिए जय हिंद।